एक महिला जिसका पेटा उसके पति और उसके देवर से भी नहीं भरता है और तीसरे व्यक्ति से लड़ाती है इश्क, तो इसका भुगतान उसको अपनी जान देकर करना पड़ता है। अगर घटना को आपको पूरा जानना है तो आपको मेरे साथ वीडियो में अंत तक बने रहना होगा। राम राम, नमस्कार। मैं महक चौधरी लेकर आई हूं आपके सामने मध्य प्रदेश के रीवा जिले की सच्ची घटना। यहाँ पर एक परिवार, जिस परिवार में घर का जो परिवार का जो मुखिया होता है, जो कि तीन साल पहले लापता हो जाता है, उस पर तीन बच्चे थे। उसकी पत्नी जिसका नाम अनीता था, अब जब तीन साल से पति घर पर नहीं है तो अब वो अपने देवर के साथ अवैध संबंधों में बन जाती है। उसके साथ वो प्यार की झूठी कस्में, झूठे वादे खाती है और अब उसके साथ वो एक तरीके से लिविंग रिलेशनशिप में रहने लगती है। लगातार एक दूसरे के साथ रहते हुए उनको तीन साल हो जाते हैं। तभी अचानक उस देवर को पता चलता है कि उसकी भाभी जो कि तीस साल की है, देवर जो कि तेईस साल का है, वो उसको पता लगता है कि उसकी भाभी के नाजायज संबंध किसी और व्यक्ति से भी हैं। यानी कि उसका पति पहले ही लापता हो चुका था, उसके बाद देवर आया उसकी जिंदगी में और अब उसका मन देवर से भी भर चुका था। देवर कमलेश बताता है कि उसकी भाभी अब उसके कॉल तक नहीं उठाती थी। तभी एक दिन उस देवर को इतना गुस्सा आता है कि अपनी भाभी को कॉल कर वो एक कॉलेज के खंडहर पर बुलाता है। वहां पर वो एकांत में उससे मिलने जब जाती है तो उसका सात साल का बेटा उसके साथ होता है। लेकिन देवर अब इंसान से हैवान बन चुका था। जैसे ही वो खंडहर पर पहुंचती है तो वहां पर एक बार फिर से उसको हिदायत दी जाती है कि तुम अब ऐसे जो अफेयर तुम रख रही हो उनको छोड़ दो, मैं तुम्हारे साथ तन मन धन से हूँ, तो तुम्हें भी मेरे साथ ऐसे ही रहना चाहिए। लेकिन उसकी समझ में एक भी नहीं आती है और यहाँ पर अनीता बार बार उससे ये कहती है कि मैं अब उसी के साथ रहूंगी, मुझे अब तुम्हारे साथ नहीं रहना। जैसे ही देवर ये शब्द उसके सुनता है, उसको इतना गुस्सा आता है कि उसके जो वो पेटीकोट पहनकर रखती है, यानी साड़ी पहनकर वो आई थी, उस पेटीकोट का नाड़ा लेता है और उसी से उसके गले को घोट देता है। साथ ही साथ उसका सात साल का बेटा ये सब देख रहा था। वो जब मम्मी की बचाने के लिए गुहार लगाता है तभी वो देवर उस बेटे का भी गला उसी नाड़े से घोट देता है। कहता है कि अगर मैं इसको छोड़ दूंगा तो ये सबको बता देगा, और वहां से फरार हो जाता है। जब वो महिला अपने घर पर नहीं आती है तो उसके दो बच्चे चारों तरफ अपनी मम्मी को ढूंढते हैं, उसका कॉल मिलाते हैं, लेकिन उसका नंबर स्विच ऑफ होता है। तभी उनके पड़ोसी मिसिंग कंप्लेंट दर्ज कराते हैं और मिसिंग कंप्लेंट दर्ज में वो जो महिला की लास्ट लोकेशन होती है वो खंडहर में पाई जाती है। वहीं पर उसका बेटा भी साथ में मरा हुआ मिलता है। पुलिस दोनों को देखती है तो उनको उनकी डेड बॉडी को अपने अंडर कंट्रोल लेती है और उनका पोस्टमार्टम कराती है। पोस्टमार्टम में पता चलता है कि इनकी दम घुटने की वजह से इनका जो डेथ हुई है और लेकिन उनके पास कोई भी वहां पर सबूत नहीं था कि आखिरकार ये डबल मर्डर किया किसने किया। लेकिन पुलिस तो पुलिस होती है और वो बहुत जल्द सारे सबूतों को ढूंढ लेती है, वो उस महिला की कॉल डिटेल निकलवाती है। जैसे ही अनीता की कॉल डिटेल निकलती है तो उसमें लास्ट जो नंबर था वो कमलेश का होता है। पुलिस तुरंत कमलेश को पकड़ती है और जब कमलेश को पकड़ती है तो पहली बार तो कमलेश ये कहता है कि मुझे नहीं पता, उसके तो औरों से भी रिलेशन थे। लेकिन जब पुलिस अपने तरीके से पूछती है तो कमलेश जो है वो अपनी सारी जो उसने घटित किया था उस घटना को बयां करता है। वो बताता है कि मैंने इसे सच्चे दिल से प्यार किया, जब भैया चले गए छोड़कर तब मैंने इसका सपोर्ट किया, लेकिन अब इसको कोई और चाहिए था और इस चीज़ को मैं बर्दाश्त नहीं कर सका और मैंने इस घटना को अंजाम दे दिया। जो कमलेश है उसने अपना जुर्म कबूल कर लिया, आज वो जेल की सलाखों के पीछे है। लेकिन ये जो घटना आपके सामने आई, इसको लाने का मेरा सिर्फ एक ही उद्देश्य था कि आप लोग इससे कुछ जानकारी लें, किसी भी रिश्ते में ना बंधें, रिश्तों के प्रति ईमानदारी दिखाएं, क्योंकि अगर आप धोखा दगा करते हो तो आपको भी धोखा दगा ही मिलता है। जैसे कि यहाँ पर इस अनीता को मिला, इसको अपनी तो इसने जान गवाही गवाही, साथ में उस सात साल के मासूम बच्चे की भी जान इसके चलते अफेयर्स के चली जाती है। आपको ये घटना कैसी लगी इसकी राय कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिएगा। ऐसा किसी के साथ ना हो इसीलिए मैं इन घटनाओं को लेकर आती हूँ कि आप सचेत हो जाओ, अपने रिश्तों के प्रति ईमानदार रहें तो शायद ऐसी घटनाएं कम हो जाएंगी। वीडियो अगर अच्छा लगा हो तो शेयर कीजिएगा। बहुत जल्द फिर आती हूँ ऐसी एक सच्ची घटना के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।